तो आज हम I love PDF का एक नया फीचर सीखेंगे, अगर आपके पास बहुत सारे PDF से और आप उसको digitally stamp करना चाहते हो, तो आपको क्या करना है, stamp का जो एक file है, उसको एक image बनाकर एक folder में store कर देना है, फिर आपको जो भी image है, उसको PDF में convert करना है, और फिर उसको stamp करना है, तो यह आ अब इससे मुझे page पे stamp करना है, तो मैं क्या करूँगी, I love PDF को open कर देती हूँ, इसके home page पे जाती हूँ, यहाँ पर मैं watermark पे click करती हूँ, फिर मुझे open file करना है, और यह जो मेरा CV है, faculty CV, इसको मैं open कर देती हूँ, अब मुझे place image पे click करना है, select image, अब मैंने already stamp का soft copy बना अब मुझे करना है, अब मुझे करना है, add watermark, यह देखे, watermark से open हो गया, अब मैं open folder करके, इस file को open कर देती हूँ, तो यह देखे, जो मेरा PDF था, उसके हर page पे, यह stamp automatically आ गया है, तो इस तरह आप क्या कर सकते है, आपके बहुत सारे PDF और आपको digitally stamp करना है, तो आप इस तरह इसको digitally stamp कर सकते हो, बहुत ही simple है, I hope यह video आपको बहुत पसंद आएगा, thank you.